ठेले पे जो पोहे मिलते हैं उसमें कुछ ऐसी सीक्रेट चीज़ें डाली जाती हैं जो हम लोग पोहा घर पे बनाते हैं तो नहीं डालते हैं, स्किप कर देते हैं। इसीलिए हमारे पोहे में ठेले वाला पोहे जैसा टेस्ट नहीं आता है। नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही Aarohi किचन पे आप सभी का दिल से स्वागत है। तो लेकर के आई हूँ आज हम ठेले वाले स्टाइल पोहे की रेसिपी। तो चलिए बना लेते हैं, बहुत ही यमी टेस्टी लगेगा। अपने घर में इसे आप एक बार बनाएंगी तो बार बार बनाएंगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। छोटी सी वीडियो है तो प्लीज़ फुल वॉच कीजिएगा और वीडियो को स्किप करके नहीं देखिएगा। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोग डालेंगे और आप लोग शायद अपने घर में पोहे बनाते वक्त नहीं डालते होंगे। कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमसे बताइएगा कि आप लोग पोहा कैसे बनाते हो और अगर इस रेसिपी को आप ट्राई करते हो तो प्लीज़ हमसे आकर कमेंट बॉक्स में शेयर किया कीजिएगा कि कैसा लगा आप लोग को। देखिए पसंद अपनी अपनी होती है, क्या पता आप लोग को कौन से तरीके का पोहा अच्छा लगता हो, लेकिन हाँ गारंटी के साथ कहती हूँ कि अगर इस तरीके से आप पोहा बनाएंगी तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, एक अलग रेसिपी मिलेगी और टेस्ट तो पूछिए मत, जब आप बनाएंगी तो आके बताएंगी हमें। तो यहाँ पे तेल गरम किया, जीरा डाला और बादाम यानी कि मूंगफली और यहाँ पे करी पत्ता फ्रेश है तो वो ले लो या तो सूखी भी पत्तियाँ डाल सकते हो। मेरे पास भी फ्रेश नहीं थी तो मैं सूखी पत्तियाँ डाली हूँ। और यहाँ पे दो बड़े प्याज डालेंगे। देखिए एक एक kitchen tips है कि पोहा जब बना रहे हो ना पोहा, तो पोहे में प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनते हैं। प्याज को एकदम जैसे सब्जी में मसालों के लिए भूनते हैं उतना भून दोगे ना तो वो टेस्ट नहीं आएगा पोहे में, मीठापन नहीं आएगा प्याज का। तो हम लोग इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, हल्का सा हमारी प्याज सेकेंगे गैस स्लो करके। तो यहाँ पे हल्का सा ही प्याज को सेकना है, ध्यान दीजिएगा। अब हम इसमें एक ऐसा मसाला डालेंगे जो आपके पोहे को बहुत ही यमी और टेस्टी बनाएगा, हरी चटनी, जिसमें मैंने ज़रा सा पालक भी लिया था। हाँ, दो चार पत्तियाँ, मतलब कि एक मुट्ठी पालक ज़रूर डालिएगा और हरी धनिया, हरी मिर्ची, हरा लहसुन, अदरक डाल करके हम पीस के रखे हैं, वही ले लिया है। और यहाँ पे एक चम्मच गरम मसाला और यहाँ पे एक चम्मच हल्दी और यहाँ पे एक चम्मच यानी नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच दही। दही डालना ज़रूरी है, दही डाल के देखना बहुत अच्छा लगेगा। और थोड़ा सा मीठा पसंद करते हो तो एक चम्मच चीनी भी डाल देना, नहीं पसंद करते तो स्किप कर देना। हमने भी नहीं डाला है चीनी, लेकिन ठेले वाले भैया लोग चीनी ज़रूर डालते हैं हल्का सा। तो यहाँ पे दही ज़रूर डालना, बहुत ज़्यादा खट्टी ना हो दही, मतलब फ्रेश दही हो, ताज़ी दही हो। और यहाँ पे मसाले भुन जाए, ध्यान दीजिए कि मसाले तेल छोड़ने लगे तो मटर डालेंगे। मटर शुरू में नहीं डालेंगे, मटर भी बहुत ज़्यादा पका देंगे ना तो वो अच्छा नहीं लगता और मटर का ग्रीन कलर भी डल हो जाता है। तो यहाँ पे एकदम खिला खिला ग्रीन पोहे बना रहे हैं हम लोग। तो इस तरह से देखिए गैस स्लो करके हम लोग मटर को पका लेंगे। तो यहाँ पे हमारी मटर देखिए अच्छे से पक गई है और कलर कितना अच्छा आया है देख रहे हैं मटर में। तो यहाँ पे अब पूरे अच्छे से मसाले भी हमारे भून गए हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप सोचेंगे ना कि नहीं कैसा लगता होगा, इसमें पालक भी डाला गया है। पालक का बिल्कुल टेस्ट नहीं आता, धनिया का टेस्ट अच्छे से आता है, पालक का नहीं आता। कलर बहुत अच्छा आता है पोहे में। अगर नहीं डालना पसंद करते तो ना डालिएगा पालक, लेकिन हाँ एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत ही यमी टेस्टी ये पोहे की रेसिपी बनने वाली है। तो यहाँ पे पोहे को डाल देंगे। देखिए किसी को पोहा ना सूखा पसंद होता है, वो धुल के नहीं डालते हैं, तो आप सूखा पोहा ले सकते हो यहाँ पे। और हम थोड़ा सा इसको धुल दिए हैं, थोड़ी अच्छे से छन्नी में धुल देना है, गंदगी इसकी निकल जाए पोहे की, तब हम इसमें डाल देंगे और गैस स्लो करेंगे और इनको देखिए भून लेंगे। ठेले वाले भैया लोग को बहुत सारा पोहा बना के रखना होता है, तो वो लोग करते क्या है, सूखा पोहा यहाँ पे डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स करके पोहे को रख देते हैं। और जब लोग कोई जाता है वहाँ पे खाने के लिए, तब वो लोग भैया लोग स्टीम करके पोहे हमें देते हैं। तो आप चाहें तो ढेर सारे पोहे सूखा यहाँ पे डाल दो और स्टोर करके रख दो, और जब खाने का दिल करे तो स्टीम करके इस पोहे को खा सकते हो। लेकिन मैं तुरंत ही बना रही थी, तुरंत ही खाना था, तो थोड़े से पोहे को धुल के डाला है। तो ये देखिए यमी टेस्टी पोहा बन के तैयार हो गया है। सच में बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था। आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। हाँ, पोहा बनाते समय मटर थोड़ा ज़्यादा डालिएगा पोहे में, बहुत ज़्यादा पोहा ही आ जाएगा, मटर कम रहती है तो भी टेस्ट अच्छा नहीं आता पोहे का। तो भाई मटर भी उसमें आनी चाहिए। तो ये रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। मिलूँगी अगली रेसिपी में, और शॉर्ट वीडियो इसकी आ चुकी है चैनल पे, और कल ही आ चुकी थी, तो जाके देखिएगा अगर अच्छा लगता हो हमारे शॉर्ट वीडियो आप लोग को। तो कभी-कभी शॉर्ट वीडियो में जो रेसिपी है वो लॉन्ग वीडियो में नहीं आती है, तो आप कभी-कभी शॉर्ट भी चेक कर लीजिए लीजिएगा, हो सकता है कि कोई रेसिपी आप लोग को पसंद आ जाए। Thank you. Please channel को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें।